हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और आज मैं गार्डन में कर रही हूँ कुछ छोटे छोटे से काम। मतलब ये मेरे छोटे छोटे से ड्रेसिना फैमिली के प्लांट है, जिनको मैं कटिंग से बूसी बनाने की कोशिश करूँगी, क्योंकि ये काम मैं पहली बार कर रही हूँ इनमें। हालांकि मुझे पूरी उम्मीद हो है कि मैं सक्सेस होऊंगी इस काम में, लेकिन अगर सक्सेस ना हुई तो तजुर्बा तो मेरे को हो ही जाएगा। तो ये प्लांट ऐसे अच्छे नहीं लग रहे हैं, तो मैं सोच रही हूँ कि इनकी हार्ड प्रूनिंग कर दूँ, तो इसमें से नए प्लांट निकल के आएंगे तो गमले भरे भरे लगेंगे। हालांकि गमले बहुत छोटे हैं ये, लेकिन फिर भी ये प्लांट भी छोटे ही हैं गमलों के हिसाब से, तो मैं इन सब की ऐसे हार्ड प्रूनिंग करके कर दूँगी, क्योंकि आप माली लोग भी ऐसा ही करते हैं। और जब तक हम कुछ करना नहीं सीखेंगे तो तजुर्बा कैसे होगा? अगर सक्सेसफुल भी ना हुई तो तजुर्बा तो हो ही जाएगा नेक्स्ट ईयर के लिए कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो अभी फ़िलहाल मैंने अपने सारे प्लांट काट दिए हैं। और जब आप गार्डनिंग करते हैं तो गार्डनिंग करना बड़ी बात नहीं है कि मतलब आपने बहुत सारे पौधे ले लिए और रख लिए, लेकिन उनको संभाल के रखना, मेंटेन करना, ये बड़ी बात है। अगर आप उस पर ध्यान नहीं देते हैं तो वो फिर कोई मतलब नहीं बनता उसको। तो हर चीज़ समय मांगती है, तो वही मैं अपना समय आजकल पौधों में बहुत ज़्यादा दे रही हूँ। तो देखते हैं कितने सफल होते हैं। तो फ़िलहाल मैंने सारे पेड़ काट लिए हैं और इनकी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पत्ती छुटा दी है सारी, क्योंकि जब आप कटिंग करके लगाते हैं ना तो पौधे पे एक्स्ट्रा पत्ती नहीं होनी चाहिए। तो फ़िलहाल मैंने सभी पौधों की इस तरह कटिंग कर ली है छोटी-छोटी, जिनको मैं कटिंग के रूप में लगा दूंगी। अगर इनसे नए प्लांट निकलते हैं तो प्लांट बूसी हो जाएगा, अगर नहीं निकलते हैं तो जब देखेंगे कि क्या कर सकते हैं। और जो इनका ये ऊपर वाला हिस्सा है इसको मैं अलग गमलों में लगा दूंगी। तो फ़िलहाल मैं क्या करूँगी, जो मैंने कटिंग ली है तो इनमें से क्या करूँगी, इनमें इस तरह आइज बनी हुई है, इस तरह देख सकते हैं, यहाँ से नए पौधे निकलेंगे। तो ये इतने बड़े उसमें से मैं तीन कटिंग कर लूँगी, एक एक इंच की, मतलब एक कटिंग में एक आई होनी ज़रूरी है जहाँ से नई सूट निकलेगी। और उसको मैं ऐसे ही मट्टी में बिल्कुल ऊपर के हिस्से में ही, ज़्यादा गहरी नहीं दबानी है मैं, आइज को ऊपर रखते हुए। तो जो इसका उठा हुआ पार्ट है इसे मैं आइज बोल रही हूँ, तो इसको ऊपर रखते हुए इस तरह मैं इसको यहाँ रख दूँगी। तो ये रूट भी बना लेगा अपनी और इसमें से पौधा भी निकल आएगा। और इस तरह जो हमने कटिंग करी है, कटिंग के वहाँ से भी एक या दो पौधे निकल जाएंगे। और जो आइज लगाई है, जितनी आइज लगाई हैं, तीन लगाई हैं तो दो तो चल ही जाएंगी जहाँ तक मैं उम्मीद करती हूँ। तो देख सकते हैं, तो ये हमारा चार या पाँच पौधे का गमला हो जाएगा, तो उससे ये ज़्यादा भरा भरा घना दिखेगा। तो करके देखने में तो कोई दिक्कत नहीं है। और इसकी आइज बहुत अच्छी हो रही है, सभी में से ऐसा लग रहा था कि नए पौधे निकलने वाले, तो इसीलिए मैंने ये कदम उठाया है इनके साथ। और देखो, एक्सपेरिमेंट करके ही हम सीखते हैं, प्रैक्टिकल नहीं करेंगे तो सीखेंगे कैसे, तो वैसा ही है। तो ये मैंने अपने पौधे आज हिम्मत करके काट दिए हैं। अभी मार्च का लास्ट चल रहा है, तो देखते हैं कितना सफल हो पाएंगे।
और अगर आप अभी करना चाहते हैं इस काम को, अगर आपके गार्डन में भी इस तरह के पौधे हैं तो कटिंग लगा सकते हैं आप। तो और अगर आप नहीं लगाना चाहते कि भाई अभी गर्मी की वजह से, तो आप जब बारिश शुरू हो जाएंगी फिर तब लगाना, क्योंकि अप्रैल में तो आप कर सकते हैं, लेकिन आगे तक मतलब मई और जून में कटिंग्स बिल्कुल नहीं चलती हैं क्योंकि गर्मियाँ बहुत हो जाती हैं। तो मैंने अपने तीनों पौधों की कटिंग जो मैंने करी थी वो लगा दी है। और एक पौधे में अच्छी सी कटिंग नहीं थी, उसकी रूट बिल्कुल बेकार हो रही थी, तो उसकी रूट मैंने निकाल के फेंक दिया, उसको मैं ऐसे ही लगा दूँगी अलग गमले में, तो वो देखते हैं कैसा चलेगा। अब जो इनके ऊपर का हिस्सा मैंने काटा था, ये दोनों को मैं एक साथ लगा रही हूँ ताकि थोड़ा बूसी सा हो जाए, क्योंकि दो दो ही पत्ते हैं इनमें, अगर अलग अलग लगाऊंगी तो वो ज़्यादा अकेले अकेले से लगेंगे। तो ये मैंने इसमें लगा दिया है और दो मेरे गमले तीन ये हो गए हैं। तो अभी मेरे ड्रेसिना का बचा है और एक वो दूसरे वाला पौधा बचा है, तो उसको भी मैं छोटे गमले में लगा दूँगी। तो इस तरह आप एक बार ट्राई करिए। ये वाला जो मैंने लगाया है पत्ती वाला, ये तो सिंगल ही चलेगा क्योंकि इसमें तो यहाँ से मतलब दूसरी वो नहीं निकलेगी, लेकिन जहाँ से ये मैंने इसको काटा है वहाँ से दो या तीन ज़रूर निकलेंगी, तो प्लांट बूसी होने के ज़्यादा चांस है। तो मैंने फ़िलहाल अपने छोटे-छोटे सारे गमले तैयार कर दिए हैं। अगर आपके भी गार्डन में हैं तो आप ज़रूर करिए। और अब मैं इसमें जो पानी लगा रही हूँ उसमें मैंने बिल्कुल एक आ, मतलब छोटी चम्मच या एक चुटकी कह सकते हैं आप, फंगीसाइड घोल लिया है। अगर आपके पास फंगीसाइड नहीं है तो आप हल्दी का पानी भी दे सकते हैं ताकि इनमें फंगस ना लगे। और पानी ज़्यादा नहीं देना है फ़िलहाल, जब सूख जाए तब देना है और छाँव वाली जगह में रखना है। और गार्डन में काम करते करते ना शाम हो जाती है, कब पता ही नहीं चलता। और ये मैं आपको दिखा रही हूँ वन वीक बाद का रिजल्ट। देखो ये पौधा बिल्कुल हरा है, इसमें ये आइज देख सकते हैं आप ऊपर को आने लगी है और पौधा बनने के लिए देख सकते हैं नए पौधे निकलने की तैयारी शुरू हो गई है। तो इसमें तो हम देखें तीन तीन लगाई थी तो तीनों में से ही पौधे सूट निकलने स्टार्ट हो गए हैं। और ड्रेसिना में तो नीचे से दो सूट निकल आई हैं और भी निकल सकती हैं। तो आप देख सकते हैं एक ये आपको दिख रही होगी, अभी बहुत कम दिख रही है लेकिन निकल आई हैं पौधे नए, ठीक है। और एक ये इधर है, अभी मैं आपको घुमा के दिखाती हूँ। देखो ये बिल्कुल जड़ में से निकल के आया है पौधा नया। तो यहाँ से एक से दो तो हो ही गए, तो प्लांट और थोड़ा सा बुसी मेरा हो जाएगा। तो अगर आप वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो के देखने के लिए। और आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताना। राधे राधे सभी को, बाय बाय।